जो हाई गाईज इन बेलकम बैक्तोबर गेमिंग जैनल जालपुर गेमाद तो आच वीडियो हम बताएंगे आपकुछ अपकमिंग इनकोबेटर के बार में एंड गाईज जो रेटन बेक आने वाला है इनकोबेटर एक लिक निकल के आई है तो उसके बार में वीडियो सबस्क्राइब कर देना ताकी जब भी वीडियो अप्लोड कर आप सभी को नोडिफिकेशन पहले मिल जाएंड गाई हमारा एक और बंडल वाला इंकोबेटर है तो आप सभी को रिटन बेक रिटन बेक स्वरी मलब अपकमिंग वाला है तो वह कब तक देखने हो मुलेगा पता देते हैं वीडियो पर आज आज की वीडियो आप सभी को फॉल इंफो में जाएगी इंकोबेटर के बर में जैसे आप सब्सक्राइब को देखने हो मिल गया है इसके बाद आप सब्सक्राइब इसके नो मिल चुका है ब्लू आटिक का बाद मलब ब्लू आटिक का इंकोबेटर एंगाइज साथ में रिटन वेग आचुके हैं यह सब लोग यह वाला इनकोबेटर आना था या नैटिकन का तो आएगा मलब ओभी ठाइटी के बाद आज आज आएगा मलब दू कालिया प फर कैसा लगा आप सभी को कमेंट करके जरूर से बताओ और की इस एन्मेसर कमेंट करके जरूर से बताओ एंडो आता तो कौन को निकल वालगा यह इनको वेटर तो कौन सब्सक्राइब साथ बैल नोटिफिकेजिन को प्रसेड कर देना ताकि जब भी विड़ा डालू तो आप सब्सक्राइब को नोटिफिकेजिन फ़ले मिजा राइस बात करें कि जो हमारे यह सिकेंड मेरा रखा जाएगा ब्लू वाला बंदल एंडगा इसके बाद ब्लू में यह रखा-जाएगा सेग ऑप को यह AT करेंट में आप सकाई वाला देखने को मिलेगा ऑद्धा ग्रीन विलूप फोड़ा नार्मल टाइप का ग्रीन है यह आप सब्सक्राइब मेरा थाप्रोंग देखने को मिलेगा यहिए पर्पल कलरद का परफल छोड़ा कम मलब सब्सक में रखा जाएगा एंड जिसमें कोई खास अनिमीशन नहीं है नौरमल सा मलब हैलमेड वाला एनिमीशन है जो हमारा चस्मा है एक प्रकर से इसमें अनिमीशन देखने मिलेगा तो गाइस वीडियो कैसी लगी हमारी यह 94 के एंड जो अपकमिंग जो रिटन वे एक बंडल की हमारा एंड़ नो बंडल मद देन वाले बंडल वाले इंड़ेटर देखने को मिल सकते हैं हैं दो अब然后 आए लिए वाले इंकूवेटर देकने को मिल जाएगा तो गश्ची वीडियो आजए है जुत नए उन जोड़े फार फॉइधने समाउस आपने शण गाइस